हेलो, आप सभी का स्वागत है Naveen gk gs YouTube channel पे। तो बिहार आईटीआई का new update निकल के आया है, जो choice filling का डेट जो है बढ़ा दिया गया है, ठीक है, चार आठ दो हज़ार चौबीस कर दिया गया है और जो एक दिन counselling भी बंद रहेगा और किस रीजन से बढ़ाया गया है तो ये सभी हम इस जानकारी देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जो है फुल वॉच कीजिएगा, ध्यानपूर्वक समझने का प्रयास कीजिएगा, थोड़ा समय दीजिए हमें, हम जो है आप लोग को समझाने का प्रयास करेंगे जितना सही तरीके से हो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय व्यर्थ के। और Naveen gk gs YouTube channel पे पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, क्योंकि काफ़ी चेंजेस आते रहते हैं बिहार आईटीआई में, तो हम पल पल की अपडेट जो है मैसेज आप लोग को कर नहीं पाएंगे, इसलिए जो है चैनल पे वीडियो अपलोड कर देंगे तो आपको वीडियो से मिल जाएगा जानकारी सभी और सही और सटीक प्रॉपर रूप से मिल जाएगा। ओके, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना समय व्यर्थ के, नोटिस को समझ लीजिए डिटेल में। तो देखिए document verification भी आप लोग का जो है नीट वजह नीट की वजह से जो है हुआ था, जो कि choice filling का डेट बाद में आया था, लेट से आया, और उस नोटिस को जो है हम ओपन भी करके समझा देते हैं आप सभी को। तो देखिए आप लोग का जो है document verification का डेट क्यों बढ़ाया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं सेकेंड राउंड counselling संबंधित आवश्यक सूचना, ये जो नीट का जो है अभी document verification जो है यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है, चल रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर छः तारीख तक जो है इनका document verification चलेगा, इस वजह से जो है बिहार आईटीआई का document verification का जो है डेट बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और सर्वर इशू भी देखने को मिल रहा था, काफ़ी छात्र जो है नहीं कर पा रहे थे choice filling, इस वजह से भी जो है इसको आगे बढ़ाया गया है। अब देखिए इस नोटिस को ध्यानपूर्वक आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। अट्ठाईस सात दो हज़ार चौबीस को जो है ये नोटिस जारी किया गया है। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान योग्यता प्रवेश परीक्षा 2024 के आधार पर बिहार राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के आईटीआई ट्रेड की जो है सीटों पर नामांकन हेतु कार्यक्रम counselling से संबंधित आवश्यक सूचना। तो ये जो सूचना जारी किया गया है आप लोग का जो है विस्तृत counselling कार्यक्रम से संबंधित आवश्यक सूचना है। तो काफ़ी छात्र कहते हैं जो प्राइवेट में भी एडमिशन होता है क्या, तो इसके माध्यम से प्राइवेट में एडमिशन नहीं होता है, आप लोग जान लीजिए। प्राइवेट में कभी भी जाकर एडमिशन ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके माध्यम से अगर होगा तो आपको सरकारी कॉलेज ही मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज ही मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर आइए, तो देखिए पहले जो निर्धारित था अब इसको जो है ध्यान नहीं देना है, आप लोग को ध्यान देना है पुनः जो निर्धारित किया गया है, न्यू डेट जो जारी किया गया है इसको। और यहाँ पर देख लीजिए कार्यक्रम जो दिया गया है, ठीक है। तो चलिए समझिए आप लोग, लास्ट ऑफ जो है रजिस्ट्रेशन choice filling का जो है लॉकिंग प्रक्रिया जो है चार आठ दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है, यानी कि चार आठ दो हज़ार चौबीस तक जो है आप लोग choice filling को अनलॉक करके लॉक कर सकते हैं आसानी से। तो आप लोग सही तरीके से choice filling कर दीजिएगा, ठीक है। और आप लोग का रिजल्ट कब पब्लिक होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट राउंड का provisional seat allotment result public जो किया जाएगा अब नौ आठ दो हज़ार चौबीस को किया जाएगा, ठीक है। नौ आठ दो हज़ार चौबीस को जो है आप फर्स्ट राउंड का पब्लिक किया जाएगा। और उसका document verification कब से शुरू होगा, तो दस तारीख से जो है शुरू हो जाएगा, ठीक है। दस आठ दो हज़ार चौबीस से शुरू हो जाएगा। तो देखिए दस तारीख से शुरू होगा और उसके बाद जो है एक सप्ताह के अंदर आप लोग को कॉलेज में जाके एडमिशन लेना रहेगा, क्योंकि जो है इसका एक अगस्त से ही क्लास शुरू हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग कॉलेज जाएंगे तो पता चल जाएगा एक अगस्त से ही जो है अटेंडेंस का जो है रजिस्टर तैयार होता है, ओके। तो ये हो गया आप लोग का जो है फर्स्ट राउंड का दस से सत्रह तक चलेगा। अब इसी बीच में जो एक दिन counselling नहीं होगा। अब counselling किस दिन नहीं होगा, तो देखिए यहाँ पर पंद्रह अगस्त 2024 स्वतंत्रता दिवस होने के कारण उस दिन जो है document verification कार्यक्रम स्थगित रहेगा, यानी कि उस दिन जो है आप लोग का document verification नहीं होगा। जिस भी छात्र का आप लोग का अलाउट होता है फर्स्ट राउंड में, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, पंद्रह तारीख को कोई भी छात्र मत जाइएगा document verification कराने, क्योंकि पहले ही नोटिस दे दिया गया है। अब उस दिन जा कर के वहाँ से लौटिएगा तो उसका जो है जिम्मेवार आप लोग खुद होंगे, क्योंकि यहाँ पर नोटिस में स्पष्ट कहा गया और हमने जो है स्पष्ट आप लोग को समझा दिया है, ठीक है। आप लोग का डाउट क्लियर हो गया होगा। अब देखिए फर्स्ट राउंड में जो भी छात्र का नहीं आया है या जिनका अच्छा रैंक नहीं है या किसी भी रीजन से फर्स्ट राउंड में नहीं आया, ठीक है, ट्रेड, तो उसके बाद देखिए सेकेंड राउंड आप लोग का जो है पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस को जो है जारी होगा। अब पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस को जो है जारी होगा यहाँ पर, तो पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस को फिर से जो है आप लोग को लॉगिन करके यूज़र आईडी और पासवर्ड तो याद ही रखिएगा आप लोग। यूज़र आईडी आपका जो है रोल नंबर है, ठीक है, और पासवर्ड जो आप बनाए होंगे तो उसको जो है याद रखिएगा, उसी से जो है लॉगिन करके सीट allotment result जो है डाउनलोड करना पड़ता है। अब देखिए सेकेंड राउंड का जो है सत्ताईस तारीख से लेकर के जो है दो तारीख तक document verification चलेगा अभी के अनुसार, लेकिन हो सकता है बाद में चेंजेस भी आ सकते हैं, कोई दिक्कत हुआ तो जो है प्रॉब्लम क्रिएट हुआ तो बाद में आगे पीछे भी डेट होते रहता है, इसलिए जो आप लोग चिंता नहीं करेंगे। कभी सेंटर चेंज कर दिया जाता है document verification से रिलेटेड, तो कभी कुछ तो कभी कुछ, ऐसा ऐसा चेंजेस आते रहते हैं। तो आप लोग जो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, क्योंकि सभी को मैसेज कर पाना पॉसिबल नहीं है, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आप लोग को कोई भी नोटिस आएगा, अब वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग को सूचित मिल जाएगा। और थोड़ा देर दस से पंद्रह मिनट टाइम दीजिएगा, वीडियो देख लीजिएगा, जानकारी मिल जाएगा प्रॉपर रूप से सही और सटीक। बस यही तो चाहिए, एक भी चीज़ आप लोग का छूटे नहीं, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट और सेकेंड राउंड में जिनका एडमिशन हो गया उनका तो अच्छी बात है, और इसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम आएगा आप लोग को। किसी को ट्रेड बढ़िया नहीं मिलेगा, किसी को कॉलेज बढ़िया नहीं मिलेगा, किसी को ज़्यादा दूर मिल जाएगा, तो ये भी प्रॉब्लम होता है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बाद में जब एडमिशन हो जाता है तब छात्र जाते हैं कॉलेज तो कहते हैं सर कॉलेज बढ़िया नहीं है, कॉलेज बहुत दूर हो गया, ट्रेड बढ़िया नहीं है, कॉलेज चेंज कैसे होगा, ट्रेड चेंज कैसे होगा, बहुत सारा रीज़न जो है आप लोग क्रिएट कर लेते हैं अपने माइंड में। अभी तो सबके माइंड में बैठा हुआ इलेक्ट्रीशियन फिटर, इलेक्ट्रीशियन फिटर, लेकिन जिनका अच्छा रैंक होगा उन्हीं को मिलेगा ना इलेक्ट्रीशियन फिटर। यहाँ तो लिमिट सीट है, लेकिन सभी बच्चे को चाहिए जो पढ़ने में तेज़ है उनको तो मिल ही जाएगा, जो पढ़ने में तेज़ भी नहीं है, थोड़ा एवरेज है, तो वो भी सोचते हैं इलेक्ट्रीशियन फिटर, लेकिन उससे भी बढ़िया बढ़िया ट्रेड है। आप लोग जानते हैं इलेक्ट्रीशियन फिटर में थोड़ा कंपटीशन ज़्यादा रहता है, लेकिन दूसरा ट्रेड अगर एडमिशन लेकर के कर लेते हैं तो उसमें जो है थोड़ा कंपटीशन ये दोनों ट्रेड की अपेक्षा कम रहता है, क्योंकि प्राइवेट से भी इसमें घुसते हैं और सरकारी से तो जो छात्र हैं जाते ही हैं जॉब में, ठीक है। तो इसीलिए जो है इसमें थोड़ा कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलता है इलेक्ट्रीशियन फिटर, और जो छात्र दूसरे ट्रेड में चॉइस किए होंगे तो उनका जो है हो सकता है आसानी से जो है जॉब भी मिल सकता है और डिग्री भी कंप्लीट हो सकता है। फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड में भी जो उनका लिस्ट में नाम आ सकता है, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से किए होंगे choice filling, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाँ choice filling ज़रूर कर दीजिएगा। जिनका छूट गया उनका जो है नहीं होगा, ना ही सेकेंड राउंड में, ना ही थर्ड राउंड में, ना ही फर्स्ट राउंड में। इसलिए जो है choice filling सभी छात्रों को करना अनिवार्य है। उसके बाद देखिए अगर फर्स्ट राउंड सेकेंड राउंड में आप लोग का बाय the way जो है choice filling करते हैं और सीट अलॉटमेंट जो है रिजल्ट पब्लिक होता है और उसमें नाम नहीं आता है, तो जब नहीं आएगा तो तीसरा राउंड के लिए जो है जब सीट बचेगा तो थर्ड राउंड के लिए जो है एक नोटिस जारी होगा और विलिंगनेस सबमिट लिया जाएगा। विलिंगनेस सबमिट जब लिया जाएगा तो सभी छात्रों को जो है विलिंगनेस सबमिट करना होगा, ठीक है। सभी छात्र जिनका एडमिशन हो गया उनको तो नहीं करना होगा, लेकिन जो छात्र का एडमिशन नहीं होगा उनको विलिंगनेस सबमिट करके जो है फिर से रोल नंबर का लिस्ट निकलेगा और लिस्ट निकलेगा उसके हिसाब से जो document verification के लिए पटना आना होगा। जब ऑफलाइन होगा तो, ऑनलाइन होगा तो आप लोग के डिस्ट्रिक्ट में भी हो सकता है document verification और पटना में तो होगा ही होगा, ठीक है। तो आप लोग जब सीट allotment result पब्लिक होगा तो हम आप लोग को बता देंगे। ऐसे भी हमने काफ़ी वीडियो प्रोवाइड करा दिया है, आप लोग उस वीडियो को जा कर के विजिट करके देख लीजिएगा Naveen gk gs YouTube channel पे। और हमसे ज़रूर जुड़ के रहिएगा, संपर्क में रहिएगा। आप लोग को जहाँ तक होगा कोशिश करेंगे समस्या का समाधान देने का, आप लोग का हेल्प करने का। हाँ, एक और चीज़ काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे हैं, सर हम जो है टेंथ पास किए हैं और जो ट्वेल्थ में एडमिशन लिए हैं, तो आप लोग टेंथ के बाद जो आईटीआई कर लीजिए, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है। या ट्वेल्थ के बाद आईटीआई कर लीजिए, ट्वेल्थ पास किए उसके बाद आईटीआई कर लीजिए, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। या जो है ग्रेजुएशन के बाद जो आईटीआई कर लीजिए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। लेकिन दो डिग्री अगर एक साथ करते हैं तो थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है आगे चल के, इसलिए बता रहे हैं आप लोग को कोई एक डिग्री कीजिए और उसमें पढ़िए, ठीक है। काफ़ी छात्र कहते हैं सर कॉलेज भी रेगुलर जाना पड़ेगा, पढ़िएगा नहीं तो फिर आप एग्ज़ाम कैसे दीजिएगा, नॉलेज कैसे लीजिएगा उस विषय में। तो इसलिए जो है ढेल फेंकौल मत पढ़िए, आप लोग पढ़िए तो दिल और दिमाग दोनों से पढ़िए और ध्यान से पढ़िए, जिससे कि जॉब आसानी से आप लोग ले सकें और अपना नाम भी रोशन कर सकें, अपने गार्जियन का नाम रोशन करें, अपने कॉलेज का नाम रोशन करें, ठीक है। क्योंकि नहीं पढ़ने से कोई लाभ नहीं है, पढ़ाई में जितना मज़ा है उतना किसी भी चीज़ में मज़ा नहीं है। इसलिए जो है पढ़ाई कीजिए ध्यानपूर्वक और मेहनत कीजिए और लगन से आप लोग जॉब लीजिए, ठीक है।
तो चलिए ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में और पल पल की अपडेट जब भी आएगा तो हम चैनल पे बताते रहेंगे। तो चलिए वीडियो लाइक कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।